तो आज हम बनाने जा रहे हैं chhole bhature के छोले, वो भी दिल्ली स्टाइल में। तो सबसे पहले इसके लिए क्या करना है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हमें ये सफ़ेद छोले ले लेने हैं, जिसे Kabuli Chana बोला जाता है। इसको पूरी रात पानी में अच्छे से भिगो के रखना है और तीन से चार पानी इसको धो लेना है। धोने के बाद इसको गैस पे एक कुकर चढ़ाना है। कुकर में सफ़ेद छोलों को डाल देना है। सफ़ेद छोलों को डालने के बाद इसमें हम कुछ खड़े मसालों को ऐड करेंगे। खड़े मसाले को ऐड करने से इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो सबसे पहले हमने तेज़पत्ता डाला, कुछ तीन से चार काली मिर्च के दाने डाले और फिर हमने कुछ दो से चार Laung डाली और ये Dal Chini डाली, इलायची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची डाली और इसमें हमने पानी ऐड कर दिया। पानी आपको मात्रा में डालना है। जैसे कि हमने छोले लिए थे 200 ग्राम, तो उसमें हमने दो गिलास पानी डाला। तो फिर अब इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और फिर इसको कुकर को, ये एक पोटली जिसमें हमने चाय पत्ती डाली है, जिससे इसका कलर बहुत सुंदर आएगा छोलों का। तो अब हमें इसका कुकर का ढक्कन लगा देना है और चार से पाँच विशल तक आने तक इंतज़ार करना है। तो तब तक हम इसका, इसकी ग्रेवी बनाते हैं। तो सबसे पहले ग्रेवी के लिए हमें चाहिए प्याज और टमाटर और इसमें दो हरी मिर्च और ये आपका लहसुन हो गया और अदरक, जो कि मैंने काट के डाला है, इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। अब गैस पे हम चढ़ाएंगे एक कढ़ाई, जिसमें हमने थोड़ा सा तेल लिया। तेल में हमने जीरा लिया। जब वो चिटक जाए तो उसमें हमने तेज़पत्ता डाला, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और फिर हमने दो हरी मिर्च डाली और जो हमने अदरक काट के रखा था वो डाला और जो हमने गार्लिक काट रखा था वो डाला। इसको अच्छे से भुनने दिया। जब इसका रंग थोड़ा सा सुनहरा हो गया तब उस स्टेज पे इसमें हमने प्याज ऐड कर दिया। अब प्याज ऐड किया। अब प्याज को भी इसी तरीके से हमें दो से तीन मिनट तक भुनने देना है, जिससे इसका सुनहरा रंग हो जाए। अच्छे से हमें भुनने देना है। जब इसका सुनहरा रंग आ जाए इस तरीके से, जब आपका सुनहरा रंग हो जाए तो इस स्टेज पे हमको इसमें ऐड करना है। अब इसमें हम ऐड कर अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा नमक। नमक जो प्याज को हल्का सा गला देगा, ठीक है। इस स्टेज पे फिर जब ये अच्छे से भून जाए तो अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर जो कि हमने कट करके ही डाला है, बारीक बारीक कट करके डाला है, ठीक है। और फिर इसको हमको ढक देना है। ढक देना है जब तक ये हम इसे ढक के पकाते हैं, टमाटर थोड़ा गल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, तो तब तक हम इसका मसाला तैयार। सबसे पहले हमें एक बाउल में दो चम्मच धनिया मसाला लेना है। उसमें हमें आधा चम्मच हल्दी ऐड करना है, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धन जीरा पाउडर, आधा चम्मच Garam Masala, थोड़ा सा हमने इसमें काली मिर्च ऐड किया है पाउडर को, और फिर लास्ट में हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल के अब इन मसालों में पानी डाल के इसका एक घोल तैयार कर लेना है। घोल तैयार करने के बाद इस हमने इस मसालों का घोल इसलिए तैयार किया है कि जिससे मसाले जलेंगे भी नहीं और आपके छोलों में एक गजब सा टेस्ट आएगा। तो इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और फिर आपको अपने जो ग्रेवी है उस ग्रेवी में इसको ऐड करना है। तो अब इसको हमको कढ़ाई में ऐड कर देना है। इस हमने ऐड कर दिया घोल को। ऐड करने के बाद इसे ढक देना है, दो से तीन मिनट तक पकाना है। अब हम आगे अपने छोले देख लेते हैं जो कि चार से पाँच विसल लगाई थी, ठंडे हो चुके हैं। हमने कुकर खोल के निकाला है तो इसमें ये छोले इतने अच्छे से पक चुके हैं। देखिए कितने अच्छे से दब रहे हैं। इस तरीके से आपको छोलों को पकाना है, इस स्टेज तक इसको पकाना है। चार से पाँच विसल आपको इसमें लगानी है, जैसे कि ये छोले इतने सॉफ्ट हो जाएंगे और फिर इसका कलर भी बहुत सुंदर आया है। फिर इन छोलों को हमें कढ़ाई में ऐड कर देना है। ये हमने ऐड कर दिया। अब ये जो पोटली है इसको साइड कर देना है, क्योंकि इसमें चाय पत्ती थी, इससे बहुत सुंदर रंग आया है छोलों का, जो हमें बिल्कुल परफेक्ट जो छोले चाहिए उस तरीके का रंग आया। देख सकते हैं आप कि कितना सुंदर कलर आया है। अब इसको हमें पकने देना है चार से पाँच मिनट तक, जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए तो इसे हमें पकने देना है। तो इस स्टेज पे हम इसको ढक देंगे और ढकने के बाद हमें चार से पाँच मिनट तक इंतज़ार करना है इसका बॉयल आने तक। देखिए ये अब इसमें बॉयल आ चुका है। बॉयल आने के बाद अब हम इसको, इसका ढक्कन हटाएंगे और ढक्कन हटाने के बाद हम देखेंगे कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कितनी अच्छी है ग्रेवी की। और देखिए कितने सुंदर तैयार बन के तैयार हुए हैं। देखिए ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना, कितने सुंदर लग रहे हैं। देखिए इसकी जो थिकनेस है कितनी अच्छी है। तो इसी तरीके से आपको इन छोलों को तैयार करना है और ये छोलों का स्वाद सही में बहुत अच्छा आता है। जैसे जैसे मैंने इसमें आपको बताया है इसी तरीके से आप विधि को अपनाइएगा तो आपके छोले बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे, कोई कमी नहीं आएगी, रंग भी बहुत सुंदर आएगा और आप जो छोले हैं वो बहुत ही लाजवाब बन के तैयार होंगे। तो इस तरीके से इस स्टेज पे अब हम गैस बंद कर देते हैं और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के इसको गार्निश कर देते हैं। तो चलिए अब इसको ढक के रख देते हैं चार से पाँच मिनट तक। तब तक और इसके बाद आप इसको एंजॉय कीजिए। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। तो अब आप इसको अपनी फैमिली के साथ, चाहे इन छोलों को पूड़ियों के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या भटूरे के साथ खाएं। तो है तो ये भटूरे के साथ खाने वाले, तो एंजॉय कीजिए भटूरे के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हम अपनी
नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहें और एंजॉय कीजिए। Bye bye.